आज संत वाणी में पलटू दास का एक पद लेने जा रहे हैं। पलटू दास का जन्म 1710 ईस्वी में हुआ और 1780 ईस्वी तक उत्तर प्रदेश की धरती पर पलटू साहब अपना गीत गाते रहे। कहते हैं पलटू साहब, धुबिया फिर मर जाएगा, चादर लीजिए धोए। अध्यात्म के मार्ग पर प्रभु की तलाश में हमारा एक सबसे महत्वपूर्ण पड़ाव होता है सदगुरु। सदगुरु को खोजना, पूरा गुरु को खोजना बड़ा कठिन कार्य है, लेकिन कुछ बड़ भागी सदगुरु को खोज लेते हैं। पूरा गुरु कहो, Samarthguru कहो, खोज लेते हैं और सदगुरु से जुड़ते हैं। लेकिन ये भूल जाते हैं हम कि सदगुरु हमेशा रहेगा नहीं, सदगुरु किसी दिन विदा हो जाएगा। और फिर क्या करोगे फिर, अगर तब तक बात बनी नहीं, तब तक हमारी ज़िंदगी की चादर धुली नहीं, तो फिर क्या करोगे? उसी बात के लिए चेता रहे हैं कि ये मत मान करके चलो कि सदगुरु हमेशा जिंदा रहेगा, सदगुरु एक दिन विदा हो जाएगा। हम लोग ओशो से गुरु जुड़े थे और ऐसा करीब करीब ऐसी बेहोशी थी कि मान ही लिया था कि अब ओशो तो हैं ही, वो कहाँ जाएंगे। और 1990 में जनवरी में वे एकाएक विदा हो गए। और हम सब के ये सब जानते हो, जो भी ओशो के पुराने सन्यासी हैं, कि ज़मीन के जो हमारे पैरों के नीचे जो ज़मीन है वो तो खिसक गई, तब तक तो हमारी चादर धुली नहीं। उसी बात को याद दिला रहे हैं कि जब तक सदगुरु जिंदा है तब तक अपना अपनी जो ज़िंदगी की ये चादर है उसकी मैल को छुड़ा लो। उसी बात को करें, धुबिया फिर मर जाएगा, चादर लीजिए धोए। हमारी ज़िंदगी एक चादर की तरह है, जैसे धोबी कपड़े को धोता है, ऐसे ही सदगुरु एक धोबी है और हमारी ज़िंदगी कपड़े की तरह है। और कपड़े में नाना प्रकार की मैल है, नाना प्रकार के दाग हैं। जैसे धोबी कपड़े का दाग छुड़ाता है, वैसे हमारी चेतना पर जो दाग है इसको हमारा सतगुरु धोता है। कहते हैं चादर लीजिए धोए, मैल है बहुत समानी। ये जो हमारी चेतना की चादर है इस पर बहुत मैल जमी हुई है, बहुत पाप किए हैं, बहुत प्रकार की वासनाएं, तृष्णाएं, विकार, इनकी मैल वहाँ जमी हुई है। चादर लीजिए धोए, मैल है बहुत समानी, जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं चादर हो गई बहुत पुरानी, अब तो सोच समझ अभिमानी। धीरे धीरे हमारी चेतना की चादर, हमारी ज़िंदगी की चादर पुरानी होती जा रही है, मैल बहुत जमती जा रही है, लेकिन हमारा अहंकार इसको देख नहीं पाता। जो मैल है उसको हम अलंकरण की तरह देखते हैं। दुर्भाग्य तो ये है, मैले दाग भरे पापन के और विषयन में लपटानी। बहुत प्रकार पापों के ये दाग जो है मैल की तरह जमे हुए हैं और हमारी जो विषय वासनाएं हैं, जो विषयों में आकर्षण है, धन में, पद में, प्रतिष्ठा में जो हमारा आकर्षण है, जो राग है, उसके चलते बहुत मैल वहाँ जमा हो गई है। तो क्या करना है? ज्ञान का साबुन लाए न धोया और सत्संगति का पानी। जैसे धोबी क्या करता है कि साबुन और पानी से चादर को धोता है, ऐसे ही सदगुरु क्या करता है, ज्ञान देता है, आत्मज्ञान देता है और फिर सत्संगति से हमको प्रज्ञा देता है, तो आत्मा का अनुभव देता है और समझ देता है। तो इस तरह जो ज्ञान के साबुन से और जो सत्संगति के द्वारा प्रज्ञा मिलती है, समझ मिलता है, उसके पानी से हमारी ज़िंदगी की चादर को, हमारी चेतना की चादर को धोता है। कहते हैं पलटू साहब, चल सतगुरु के घाट। धोबी कहाँ कपड़े को ले जाता है? वो घाट पर अपने ले जाता है। तो कहते हैं पलटू साहब, तुम हमारा घाट, ज़िंदगी की चादर जहाँ धुलती है वो घाट कहाँ है? वो सदगुरु का घाट है, वहाँ पर चलो। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, करम काट कोयला किया और ब्रह्म अगिन पर जार। कहते हैं कि ये जो हमारा कर्मबंध है ये पेड़ की तरह है। तो क्या करते हैं, पेड़ को काटते हैं, फिर वो लकड़ी होती है और फिर लकड़ी को जला करके कोयला करते हैं और फिर वो कोयला को बाद में जलाते हैं, फिर कोयला जल करके राख हो जाता है। वही कहते कर्म काट कोयला किया, ये कर्म बंधों का जो पेड़ हमने लगाया है इसको काटो और इसको कोयला करो, इसको जला करके, कर्म बंधों को जला करके कोयला करो, ब्रह्म अग्नि पर जार, और फिर ब्रह्म के सुमिरन में ब्रह्म की अग्नि से उस कोयले को भी जला दो ताकि वो बिल्कुल राख हो जाए, कर्म बंध राख बन जाए। आ लोभ मोह भ्रम जारिया, इससे क्या होगा? हमारा लोभ, हमारा मोह, हमारा भ्रम, ये सब जल जाता है। और कौन जलाता है? सदगुरु बड़े दयार। सदगुरु कृपा करके हमारे कर्म बंधों को जला करके राख बना देता है, हमारे लोभ को, हमारे मोह को, हमारे भ्रम को जलाकर राख बना देता है। कहते हैं पलटू साहब, चल सदगुरु के घाट, भरा जहाँ निर्मल पानी। उस घाट पर क्या है? वो निर्मल पानी। क्या चीज़ का निर्मल पानी है? नाम का निर्मल पानी है, ओंकार का निर्मल जल है वहाँ पर, जिसमें हमारी चादर ओंकार के निर्मल जल से सदगुरु धोता है। इसलिए रजब साहब कहते हैं, राम रंगीले के रंग राती। हमारा जो रंगीला राम है, आनंद कंद राम है, आनंद कंद ब्रह्म है, उसके प्रेम के रंग से अपने को रंग लो। लाग्यो नेह नाम निर्मल सु गिनत न सीली ताती। और इस तरह पहले क्या लेकिन करना होगा इसके लिए कि ओंकार से प्रेम करना होगा। ओंकार ही ये निर्मल जल है।
इससे नाता जोड़ना होगा। और एक बार ओंकार में डूबना शुरू करोगे तो सारे द्वंद्व मिटने शुरू हो जाते हैं। गिनत न सीली ताती, फिर क्या ठंडा क्या गर्म, क्या जीत क्या हार, क्या मान क्या अपमान, क्या प्रशंसा क्या निंदा, इन बातों का कोई अर्थ नहीं रहता जब नाम खुमारी लगती है, जब ओंकार में डूबना शुरू करते हो। कहते हैं पलटू साहब, चादर भई पुरानी आ दिनों दिन बार न कीजिए। ये जो ज़िंदगी की चादर है ये जो है ये पुरानी पड़ती जा रही है, तो इसलिए अब ये काम ज़्यादा दिन आएगी नहीं। जिसके लिए संत मीरा कहती है, नदिया गहरी नाव पुरानी, ये भवजल पार करना है, भव सागर पार करना है तो नदी बड़ी या नदी पार करना है, बड़ी गहरी नदी है ये संसार की नदी, ये मामूली मत समझना, इसको हल्के में मत लेना। नदिया गहरी या नाव पुरानी, जिसको पलटू साहब अभी चादर कह रहे थे, मीरा उसको नाव कह रही है कि अब ये नाव पुरानी हो गई है, ये टूट गई है, टूटी फूटी है, अब इस नाव से ये जो भव नदी है इसको पार करना इतना आसान नहीं है। किस विध उतरूं पार, कहते हैं, कहती है मीरा कि हे गोविंद कैसे अब मैं पार करूं भला बताओ। कहते हैं पलटू साहब, चादर भई पुरानी या दिनों दिन बार न कीजिए, अब ये जो आयु है ये बढ़ती जा रही है, इस पर ज़्यादा एतबार मत करो। जिसके लिए गुरु तेग बहादुर कहते हैं, राम भज राम भज जन्म सिरात है, अरे राम को कब भजोगे, ये आयु बीतती चली जा रही है। कहो कहा बार बार समझत नहीं क्यों गवार। संत बार बार ये बात हमें याद दिलाते हैं, लेकिन हम समझने को तैयार नहीं होते हैं। अब बिनसत नहीं लगे बार ओरे समगात है, जैसे ओला है कितनी देर ठहरेगा वो गल जाएगा। ऐसे ही समझ लो कि ये शरीर को नष्ट होने में देर नहीं लगेगी लगेगी। कहते हैं पलटू साहब, सतसंगत में सौंद ज्ञान का साबुन दीजिए। ये सतसंगत को पानी बना लो, संतों के साथ, अपने साधकों के संग के साथ सत्संग करो और उसमें इस ज़िंदगी की चादर को, चेतना की चादर उसको डाल दो, उस पानी में डालो और ज्ञान का साबुन दीजिए और अनुभव ज्ञान के साबुन से और और सत्संगत के पानी से इसको धोना शुरू करो। जिसके लिए राजस्थान के दरिया साहब कहते हैं, नाम बिन भाव कर्म नहीं छूटे। जब तक नाम तत्व को नहीं जानोगे, ओंकार तत्व को नहीं जानोगे, तब तक कर्तापन नहीं छूटता है। ये कर्तापन का अहंकार नहीं छूटता है। अब प्रेम का साबुन नाम का पानी, अब यहाँ कह रहे हैं कि प्रेम का साबुन और जो नाम ओंकार का पानी, और दो मिल ताता टूटे टूटे, इन दोनों से फिर जा कर के ये जो चादर है हमारी ये धुल जाती है। कहते हैं पलटू साहब, छूटे कलमल दाग।
किस प्रकार का दाग है वहाँ? वो त्रिगुण का दाग है, अहंकार का दाग है, पापों का दाग है, और ये दाग तभी छूटता है, जिसके लिए पलटू साहब अन्यत्र कहते हैं, होत क्षति सो राग दाग त्रिगुण का छूटा। कहते हैं कि ये जो आत्मा है या ब्रह्म है, उस पर क्षति सो राग ओंकार का बज रहा है, और दाग त्रिगुण का छूटा। वहाँ जो तमोगुण है, रजोगुण है, सतोगुण, सतोगुण भी दाग ही है, ये तीनों का दाग फिर छूटेगा। आ पूरन प्रगटे भाग, कर्म का कलसा फूटा, फिर तो हमारे सौभाग्य का उदय होता है और ये कर्मबंध का जो कलश है ये वहाँ टूट करके नष्ट हो जाता है। कहते हैं पलटू साहब, छूटे कलमल दाग नाम का कलप लगावे। फिर जैसे धोबी क्या करता है, कपड़ा धो करके उस पर मार डालता है, उस कलप चढ़ाता है, बिल्कुल स्ट्रेट कपड़े को करता है। तो कहते हैं कि ये नाम जो है, ये ओंकार तत्व जो है, ये मार का काम करता है। जब चादर जब धोता है हमारा सदगुरु रूपी धोबी, कहते हैं इस बात को धरनी दास कहते हैं, आ, आ, इसको कहते हैं नाम का कलप लगावे। आगे कहते हैं पलटू दास, चलिए चादर ओढ़ बहुर नहीं भवजल आवे। और ऐसी धुली हुई साफ चादर लेकर के ऐसे चलो कि दोबारा यहाँ पर आना ना पड़े, पुनर्जन्म में आना नहीं पड़े। जिसके लिए कहते हैं धरनी दास, धरनी भवजल तत्व नावरी चढ़ चढ़ी भक्त तरे। ये जो भवजल से पार कराने वाला जो तत्व है, ओंकार है, यही नाव का काम करता है। और जो ओंकार की नाव पर, नाम के जहाज पर जो भक्त चढ़ जाता है वो पार उतर जाता है। कहते हैं पलटू साहब, पलटू ऐसा कीजिए मन नहीं मैला होए। और फिर जब एक बार चादर धो दिया हमारे सतगुरु ने, तो अब सुमिरन में लगे ताकि फिर दोबारा हमारी चादर मैली ना हो जाए। इसके लिए गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, गुरु पूरे मेरी राख ली, मेरे पूरे गुरु ने मेरी प्रतिष्ठा रख ली। कैसे रख ली? अमृत नाम हृदय मही दीनो। ये अमृत स्वरूपी ओंकार का ज्ञान मेरे सतगुरु ने मुझे दिया। और फिर क्या हुआ कि जन्म जन्म की मैल गई। ये मैल एक जन्म का नहीं है, जन्मों जन्मों का ये मैल है, जन्मों जन्मों के पाप हैं, जन्मों जन्म के विषय वासनाएं हैं, और ये सब हमारे सतगुरु ने धो दिया। कहते हैं पलटू साहब, आ धोबिया फिर मर जाएगा, चादर लीजिए धोए। हमारा सदगुरु एक दिन विदा हो जाएगा, उसके पहले हम अपनी ज़िंदगी की चादर को धो लें, ताकि उस धुली हुई चादर को ओढ़ करके हम भौजल को पार करें, यहाँ से विदा हों। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, सो चादर सुर नर मुनि ओढ़ी। ये ज़िंदगी की चादर सब ओढ़ते हैं, चाहे देवता हो, मनुष्य हो, मुनि हो, आ सो चादर सुर नर मुनि ओढ़ी, आ ओढ़ के मैली कर दी नीचे दरिया। सबने इस चादर को मैली कर दी पाप से, कर्म बंधों से, विषय वासनाओं से। लेकिन दास कबीर जतन कर ओढ़ी, आ ज्यों की त्यों धर देनी चदिया। लेकिन ऐसी हमारी चादर सदगुरु ने धो जो धो दी थी, उसको ऐसे हमने ओढ़ा कि फिर उस पर हमने दाग नहीं लगने दिया। तो उस संत वाणी पर चर्चा को हम यहीं विराम देते हैं।
नॉलेज।